Hello friends, welcome to our channel जिसका नाम है Profit Traders. तो भैया आज का जो दिन था वो बहुत जबरदस्त था और उसने एटलीस्ट एक चीज हमें सिखा दी कि तुम्हें इन्वेस्टमेंट करना है, तुम्हें ट्रेडिंग करनी है, मेरे भाई तुम्हें जो करना है वो करो, लेकिन टेक्निकल एनालिसिस सीखो। ओके, मार्केट जो है ना वो दो चीजों से चलती है, फंडामेंटल एनालिसिस और टेक्निकल एनालिसिस। अगर ये तुम्हें इन दोनों के बेसिक्स आते हैं तभी तुम इस इंडस्ट्री में टिक सकते हो, नहीं तो तुम नहीं टिक सकते। ओके, अब फंडामेंटल एनालिसिस क्या है कि भैया चलो हम लोग उदाहरण बिटकॉइन से ही लेंगे, हम लोग स्टॉक्स वॉक्स पे बाद में चले जाएंगे, बट बिटकॉइन से ही मैं शुरू करता हूँ। फंडामेंटल एनालिसिस क्या है? बिटकॉइन को लोग यूज कर रहे हैं, बिल्कुल। क्यों यूज कर रहे हैं? पेमेंट्स के लिए, ठीक है। अब जो पेमेंट गेटवे है वो पूरा बिटकॉइन के ऊपर बन रहा है, जो ट्रांजैक्शन इधर से उधर हो रहे हैं वो बिटकॉइन के ऊपर हो रहे हैं, बिटकॉइन को जो है वो एक एसेट माना जा रहा है। सो फंडामेंटली बहुत स्ट्रॉन्ग, फ्यूचर और भी स्ट्रॉन्ग, क्योंकि हम लोगों ने देखा है जब कंट्रीज में वॉर्स हुए हैं, जब उनके पेमेंट गेटवेज बंद हो गए हैं, तो उस टाइम पे सिर्फ और सिर्फ crypto था जो चल रहा था। और भैया crypto को एक ही चीज चलाती है, वो है बिटकॉइन। <laughs> ओके, सो फंडामेंटली बहुत बहुत सॉलिड। अब बात करते हैं टेक्निकल एनालिसिस की, ठीक है। मैं क्विकली तुम्हें बता रहा हूं, लेकिन मैं तुम्हें थोड़ा डिटेल में भी बताता हूँ। टेक्निकल एनालिसिस, ये पोस्ट मैंने डाला था चार दिन पहले, बिटकॉइन यहाँ था, मतलब कुछ छब्बीस हजार पे अगर तुम देखोगे तो ये जो लाइन है ना, ये यार यही दिक्कत है, इसको मैं क्लिक करता हूँ ना तो ये ब्लॉग ओपन कर देता है, बट एटलीस्ट प्राइस नहीं दिखाता, बट तुम लोगों को डेफिनेटली दिखा रहा होगा। सो तुमने अगर देखा तो बिटकॉइन कहाँ पे था, वो व्हाइट लाइन के बॉटम के ऊपर। ओके, आज अगर यहाँ देखोगे तो हम लोगों ने ये बॉटम से जो करंट प्राइस है, मतलब अगर तुम लोगों को थोड़ा बहुत टेक्निकल एनालिसिस तुमने सीखा या हमारे एटलीस्ट वीडियोस देखे तो तुम्हें समझ में आ गया था कि भैया दुनिया चाहे वहां डरा रही है, हमें डरना नहीं है, हमें लॉन्ग लेना, और वही हम लोगों ने किया। और अगर तुम लोगों ने वो साथ किया, इनफैक्ट जिन लोगों ने तो जो भैया हमें फॉलो करते हैं उन्होंने किया ही होगा, तुम लोग नहीं कर रहे हो तो मेक श्योर फॉलो करो। देखो उनके प्रॉफिट कितने हुए, आठ परसेंट के प्रॉफिट, और कितने दिन में, महज चार से चार दिन में, सिर्फ चार दिन, ये चार दिन पहले ये ब्लॉग डाला गया था। ओके, सो इसीलिए हमें जो है वो टेक्निकल एनालिसिस आना चाहिए। आज जो ये पंप आया वो न्यूज की वजह से आया। अब न्यूज क्या आई कि भैया बिटकॉइन का ईटीएफ अप्रूव हो गया। ओके, सो कॉइन टेलीग्राफ के ऊपर जाओगे, सब आर्टिकल्स देखोगे तो आज उन्होंने वो आर्टिकल नहीं डाला क्योंकि यही वो लोग हैं जिन्होंने ये गेम किया। ओके, बट तुम देखो न्यूज जो है ना वो बाद में आती है, बट बेस ऑलरेडी बन जाता है। ओके, अब अगर मैं स्टॉक्स की बात करूं, बड़ा सिंपल सा स्टॉक ले लो तुम, नेस्ले।
ओके, सो अगर मैं नेस्ले का स्टॉक देखता हूँ तो मेरे भैया मुझे नहीं लगता कि कोई भी ऐसा है जो नेस्ले की मैगी नहीं खाता। ओके, या फिर उसे मैगी पसंद नहीं है, मतलब कुछ कुछ होंगे चलो, लेकिन जो कम लोग हैं, ये ज्यादातर लोग हैं, उनको मैगी पसंद आती ही है और ये स्टॉक तुम्हारे सामने। ओके, तो अब उसके फंडामेंटल्स क्या है कि अगर तुम मैगी खाते हो ओके, तो तुम इस स्टॉक में इन्वेस्ट करोगे और तुम्हें पता है कि अगर तुमने मैगी खानी बंद कर दी तो भैया उसके फंडामेंटल्स अच्छे नहीं है, वो ग्रो नहीं करेगा स्टॉक, बट ये तुम्हारे सामने है। अब फंडामेंटल्स बहुत स्ट्रॉन्ग। अब मैं टेक्निकल्स की बात करूं, अब फिलहाल अगर ये स्टॉक जो है वो अपने पीक पे बैठा है, तुम मुझे पूछोगे कि भाई तुम इस स्टॉक में इन्वेस्ट करोगे, मैं कहूँगा बिल्कुल भी नहीं। वजह ये देखो, ये है प्राइस, ओके, और ये रही उसकी आरएसआई। आरएसआई क्या कर रही है? नीचे की तरफ। प्राइस क्या कर रहा है? ऊपर की तरफ। सो यहाँ क्या है अपने पास? Bearish divergence. At the end of the day क्या होगी, एक कोई बुरी न्यूज आएगी और ये प्राइस जो है वो नीचे गिर जाएगा, स्टॉक जो है वो नीचे गिर जाएगा। सो इसीलिए तुमने फंडामेंटल्स देखे अच्छे हैं, बट तुम्हें टेक्निकल देख के समझ में आ गया कि भैया नहीं, अभी टाइम सही नहीं है, मैं बाय कब करूँगा जब मुझे प्राइस कुछ यहाँ मिलेगा, मतलब उन्नीस हजार डॉलर्स के करीब, ओ सॉरी डॉलर्स नहीं, उन्नीस हजार रुपए के करीब या बीस हजार रुपए के करीब, वहाँ जोन होगा कि मैं बाय करूँ, अभी बिल्कुल भी नहीं। ओके, और ये हम लोगों ने आज के इससे सीखा मेरे भाई। देखो कोई भी रैंडम fakenews आती है और वो न्यूज क्या करती है, उसने बिटकॉइन को खड़े पैर भैया दस परसेंट मूव कर दिया, आठ से नौ परसेंट जो है वो बिटकॉइन मूव हुआ था। और बिटकॉइन कोई छोटी मोटी चीज नहीं है, अगर तुम पाँच सौ मिलियन डॉलर्स के एसेट को दस परसेंट मूव कर रहे हो, ओके, पाँच सौ छह सौ मिलियन डॉलर्स के एसेट को दस परसेंट मूव कर रहे हो, तो मेरे भाई ये बहुत बहुत बड़ी बात है। और हम लोग तीस हजार डॉलर्स तक गए थे। ओके, अब बहुत से लोग यहाँ पे बुलिश हो गए होंगे कि भैया अब चीजें जो है वो सही हो गई, हम लोग 200 वीकली मूविंग एवरेज के ऊपर भी आ गए, परफेक्ट। हम लोग डेली टाइम फ्रेम के ऊपर जाएँगे तो तब भी हम लोग 200 डे मूविंग एवरेज के ऊपर आ गए, हम लोग हमारे रेजिस्टेंस के ऊपर भी आ गए जो अट्ठाईस हजार दो सौ सत्तर थी। बट मेरे भाई ये टाइम बुलिश होने का नहीं है, ये टाइम है प्रॉफिट्स लेने का। यहाँ देखो कल हम लोगों ने 67% लॉन्ग देखे थे, आज कितने? सिर्फ 55% लॉन्ग। ओके, सो ये बहुत परफेक्ट अपॉर्चुनिटी है। तुम लोगों ने बिटकॉइन में लॉन्ग लिया था, बुक करो। अगर अगेन तुम लॉन्ग टर्म सोच रहे हो मेरे भाई, मैं तुम्हें बार बार वही कहता हूँ, ये क्या है, ये ट्रेडिंग पोर्टफोलियो है। हमने क्या किया, हमारे पास सौ रुपए थे तो उसमें से हम लोगों ने अस्सी रुपए में इन्वेस्टमेंट रखा, बीस रुपए हम लोगों ने ट्रेडिंग के लिए निकाल लिए, क्योंकि उससे क्या होता है कि तुम्हारा मार्केट में इंटरेस्ट बना रहता है। ओके, और जब हम लोगों ने बिटकॉइन का ट्रेड बोला था उसके साथ मैंने पर्प बोला था, और पर्प आज मुझे इजीली आठ परसेंट रिटर्न दे गया। मुझे स्टिल ट्रेड क्लोज नहीं करना है। अब मैंने क्या किया, स्टॉप लॉस थोड़ा और ऊपर कर लिया कि एटलीस्ट चार परसेंट प्रॉफिट बुक करो। एक हफ्ते में अगर तुमने चार परसेंट प्रॉफिट भी बनाए हैं तो वो बिल्कुल कम नहीं है। सो बिल्कुल उसको ऐसा मत सोचो कि यार मुझे लेवरेज लेके शायद चालीस गुना करना चाहिए था या पचास गुना, नहीं।
छोटे छोटे ट्रेड से ही तुम सक्सेसफुल होते हो और मेक श्योर ये चीजें सीखो। और अगेन मैं डेफिनेटली ये हर रोज ये चीजें बताता हूँ, तो मेक श्योर चैनल को सब्सक्राइब करो। ओके, सो पंप क्यों आया? क्योंकि कॉइन टेलीग्राफ ने एक फेक न्यूज निकाली, उसने क्या किया भैया, लिक्विडेशंस के पहाड़ इकट्ठे कर दिए। <laughs> ओके, सो बहुत से शॉर्ट ट्रेडर्स, वही होता है, मैं तुम्हें देखो बार बार वही कह रहा था, जिस दिन ये डंप आया था ना, हर कोई पच्चीस हजार डॉलर्स की वेट कर रहा था, और मेरे हर एक वीडियो में मैंने तुम्हें बार बार बोला था कि मेरे भाई बिल्कुल भी यहाँ पे बेरिश मत हो, बेरिश होने की कोई वजह ही नहीं थी। मैं बार बार वही बोल रहा था, पंप आएगा, पंप आएगा, बुलिश रहो, बाय करो, और देखो वही हुआ, बेस्ट बाइंग अपॉर्चुनिटी, सब कुछ मतलब हर जगह वही था कि बाय करो। पर्प के ऊपर मैंने बोला अच्छा ट्रेड है, लो, सो मेक श्योर सब्सक्राइब करो। ओके, उसके बाद अब स्पॉट ईटीएफ की जो न्यूज आई थी, अब उसमें कुछ तो इनसाइडर्स थे, अब ये पता नहीं कौन है, कॉइन टेलीग्राफ लिखा है, और प्रॉफिट अगर तुम देखोगे, अब ये हो सकता है कि ये भी एक फेक पोस्ट हो, बट भैया लोगों ने तो अच्छी खासी बैंड बजा दी आज कॉइन टेलीग्राफ की। ओके, और उसके अलावा अगर हम लोग देखते हैं तो ब्लैक रॉक ने भी कंफर्म किया कि अभी तक कोई ईटीएफ अप्रूव नहीं हुआ है, सो हमें नहीं पता कि ये फेक न्यूज कहाँ से आई है। ओके, सो इसीलिए टेक्निकल्स और फंडामेंटल से अगर तुम जुड़े रहोगे तो न्यूज तुम्हें कभी इंपैक्ट नहीं करेगी। ओके, उसके बाद कैथी वुड्स जो है वो भर आई है गुस्से से। <laughs> ओके, अब फाइनली उसका सबर का बाँध टूट गया तो उसने बाहर आके बोला ये एसईसी गैरी गदाई है जिसने ईटीएफ रोका हुआ है। उसके बाद तो भैया और कोई दिक्कत नहीं है, जैसे ही वो रास्ते से हटता है सब कुछ क्लियर हो जाएगा। ओके, और यूएस गवर्नमेंट खुद अगर तुम देखोगे तो पांच बिलियन डॉलर्स के बिटकॉइन होल्ड करती है, पांच बिलियन डॉलर्स। सो अगेन ये बहुत ज्यादा है, बट वही at the end of the day वो आके मार्केट पे ये डंप नहीं करेंगे, ये ओटीसी पे बिक जाएंगे। सो बिल्कुल टेंशन लेने जैसी कोई बात नहीं है। ओके, ओवरऑल मार्केट अगर हम लोग देखते हैं तो तीन परसेंट आज ऊपर है, साढ़े तीन percent, one point nine trillion dollars पे मार्केट है। स्टॉक मार्केट भी ग्रीन में क्लोज हुई है, बट crypto तो भैया अलग ही नजारे चल रहे हैं। और अगर हम लोग बिटकॉइन देखें तो अट्ठाईस छह सौ, इथीरियम, क्योंकि बिटकॉइन से मूव स्टार्ट होता है तो तुम्हारे सामने वही है, इथीरियम ने उतना मूव नहीं दिखाया, बट कुछ ऑल्ट कॉइन्स जो बहुत अच्छी रैली कर रहे हैं, बीएसवी कचरा है, दूर रहो, सोलाना। अब अगर तुम इस चैनल को फॉलो करते हो तो तुम्हारा सोलाना बाय हुआ था तेरह डॉलर्स पे, तेरह डॉलर्स के ऊपर बाइंग है मेरी, तेरह डॉलर्स पे मैंने सबको बोला था बाय करो, आज हम लोग छब्बीस डॉलर पे है, पैसा डबल हो चुका है। ओके, यहाँ प्रॉफिट्स लेने चाहिए, सवाल ही पैदा नहीं होता, मतलब बिल्कुल भी नहीं। देखो जो मार्केट जब बुरी चल रही है ना, तब तुम्हें सिर्फ एक्यूमुलेट करना है, बेचना कब है वो मैं तुम्हें डेफिनेटली बताऊंगा, बट एक बार अगर तुम सोलाना का चार्ट देखो और तुम मुझे बताओ कि यहाँ प्रॉफिट्स लेने चाहिए कि नहीं। ओके, सो मैं सोलाना यूएसडीटी करता हूँ, हम लोग वीकली टाइम फ्रेम के ऊपर चलते हैं। ये रहा सोलाना का चार्ट। सो अभी हम लोग कहाँ बैठे हैं मेरे भाई, हम लोग अभी बॉटम पे बैठे हैं जहां से प्रोसेस स्टार्ट हुआ था। उसके बाद हम लोग जो है वो एक डिसेंडिंग ट्रायंगल यहाँ देख रहे हैं, सॉरी डिसेंडिंग नहीं असेंडिंग ट्रायंगल।
सो ये एक असेंडिंग ट्रायंगल बन रहा है, सोलाना न्यूज में है आज तो भैया उसने कुछ दुबई में अच्छे खासे धमाके भी कर दिए, मतलब कुछ बड़े प्रोजेक्ट में उनका नाम आ गया। सो यहाँ पे जब कोई एसेट है तुम्हें समझ में आ रहा है कि भैया अभी ग्रोथ पोटेंशियल बहुत ज्यादा, तो यहाँ हम लोग प्रॉफिट्स लेंगे, नहीं, सवाल ही पैदा नहीं होता। ओके, सो बिल्कुल भी यहाँ पे प्रॉफिट्स बुक करने का मत सोचो, इनफैक्ट एक्यूमुलेट करो। अगेन फाइनेंशियल एडवाइस नहीं है, but at the end of the day हम लोग बहुत सॉलिड प्रॉफिट देखने वाले हैं। और ये सोलाना के लिए न्यूज है जहां वो इकोसिस्टम पार्टनर बन गया है दुबई फ्री जोन का। ओके, उसके बाद जिन एसेट्स ने अच्छी खासी रैली दिखाई है उसमें Bitcoin cash स्टैक सात परसेंट, रेंडर छह परसेंट। सो अगेन आज टोकन में हम लोगों ने अच्छा खासा मूव देखा है। ओके, और इस सब के बाद एक और बड़ी बढ़िया न्यूज है भैया, ये निषाद सिंह, उसने सैम ब्रैंकमैन की बैंड बचा दी। <laughs> वो कह रहा है ये तो डेढ़ मिलियन डॉलर इसने सेलिब्रेट्स पे, सेलिब्रिटीज पे उड़ा दिया यार। सो मतलब इसका कोई स्कोप नहीं है, सहेली भाग गई, एम्प्लॉयज बैंड बजा रहे हैं, खुद जेल में बैठा है, भैया वही है यार, गलत चीजों से दूर ही रहो। <laughs> ओके, और अगर गलत काम करके पैसा बना लिया है तो उसके बाद चुपचाप वो पैसा लेके बाहर आ जाओ, अंदर रुके मत रहो। ओके, नहीं तो बाद में बैंड बजती है। ओके, मैटिक के लिए एक अच्छी न्यूज और ऑप्टिमिज्म के लिए बुरी न्यूज, जहां मेंटा पैसिफिक जो है उसने ऑप्ट आउट किया ओपी स्टैक को और वो पॉलीगॉन सीडीके में चला गया। ओके, टीथर ने 870 के यूएसडीटी जो है वो जो टेररिस्ट के साथ लिंक था उसको उन्होंने ब्लॉक कर दिया है। ओके, और सोलाना के लिए न्यूज हम लोगों ने ऑलरेडी दी थी। सो अगेन मैं वही कहूंगा कि यार ऐसे सिचुएशन में ना मेक श्योर ये दो चीजें तो डेफिनेटली सीखो, थोड़ा फंडामेंटल और technicalanalysis. और अगर तुम्हें ये सीखना है तो डेफिनेटली ये चैनल को सब्सक्राइब करो, क्योंकि हम ये बहुत ईजी वे में तुम्हें सिखाते हैं। ओके, और आज मेक श्योर प्रॉफिट्स लो ट्रेड में। ओके, तो चलिए आज की वीडियो में बस इतना ही। वीडियो पसंद आई है तो लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो। तुमसे कल मुलाकात होगी दोस्तों। Thank you so much.